वेलकम बैक टू माई चैनल आज मैं आपके लिए लेकर आए हूँ क्लास 12 फिजिक्स का चैप्टर जो है हमारा मैगनिटिजम उसकी हैंडिटर नोट्स तो आईए हम इनके कॉंटेंट्स के बारे में देखते हैं सबसे पहले यहां पर इसकी इंट्रोडक्शन के दी गई है फुल इंट्रोडक्शन यहां पर आपको बताई गया है तर्थीडरी ऑफ मैगनिटिजम वो यहां पर बताया गया है ठीक है विद्डीन ते आद्क लिए हमारी डाइग्राम के साथ Magnet के बारे में बताया गया है, Types बताया गया है, Properties of Magnet के बारे में बताया गया है ठीके, तर उसके बाद हमारा Natural Magnet के बारे में बताया गया है Artificial Magnets क्या होती है, वो बताया गया अगर आप इस Chapter की Hard Copy चाहते है, तो उसका Link हमारे Description Box में मिल जाएगा आप वहां से जाकर Hard Copy को Order कर सकते है, ठीके, Magnetic Substances, Non-Magnetic Substances, Magnetic Axis, ठीके, वो बताया गया है Magnetic Equator क्या होता है, Magnetic Length के बारे में बताया गया है, Magnetic Pulse, ठीके, तर ना आता है, Magnetic Field, Magnetic Field Intensity और Magnetic Field Strength, Magnetic Flux Tensity और Magnetic Induction यह सब के बारे में आपको यहां पर बताया गया है, Magnetic Dipole क्या होता है, वो बताया गया है, Magnetic Dipole Moment के बारे में बताया गया है, Magnetic Field Lines, Diagrams के साथ, Properties of Magnetic Field Lines, वो बताया गया है यहां से आपका फुल से लेबिस जो है, कवर हो जाता है, वो पूरा चैप्टर आपको यहां पर मिल जाएगा, अगर आप इसकी हार्ड कॉपी चाहते हैं, तो लिंक प्रीज हमारे description box को जाकर जल्दी से जल्दी चेक कीजिए, वहां से जाकर आप इसकी हार्ड कॉपी को औ कर सकते हैं, ठीक है, then current loop as a magnetic dipole, यहां हम इसे magnetic dipole moment of a current loop भी बोलेंगे, ठीक है, उसके बारे में बताया गया है, earth's magnetic field, क्या होती है, वो यहां पर आपको मिल जाएगा, ठीक है, cause of earth magnetism, क्या cause है, earth magnetism का, magnetic elements के बारे में बताया गया है, ठीक है, कौन-कौन से होते है, वो यहां आपको बता दिया, magnetic inclination और dip, क्या होती है, वो यहां पर आपको मिल जाएगा, relationship between magnetic elements, वो बताया गया है, क्या relationship है, magnetic elements की, यह कुछ हमारे questions है, numerical problems है, जो solutions के साथ, आपको यहां पर solve करकर मिल जाएगे, classification of magnetic material, यह हमारा important topic है, इसमें हमारे diamagnetic substances आते है, properties of diamagnetic substances, क्या properties है, diamagnetic substances की, वो यहां पर बताएगे हैं आपको, अच्छे से explain करके, ठीक है, then paramagnetic substances, यह काफी important diamagnetic paramagnetic substances, यह काफी most important topic है, जो हर यह, exam में आते ही आते है, then उसके बाद हमारा properties है, then ferromagnetic substances, यह इसके parts है, ठीक है, इनकी properties, और ferromagnetic substances, important topic आगे है, ठीक है, यह हमारा important topic है, है. Electromagnet, क्या होता है. Electromagnet के बारे में बताया गया है. उसके uses, ये भी content है, uses, properties. Magnetizing. Field, क्या होती है. वो बताया गै. Republican Permeability क्या होती है. वो बताया गै है. Magnetic susceptibility क्या होती है. वो बताया गै. है तेन उसके बाद intensity of magnetization वो बताए गई है यहां पर ठीक है तेन उसके बाद relationship between you and xm वो बताए गई है ठीक है क्योरीज लोग क्या होता है वो बताए गया है क्योरीज temperature then height assesses वो बताए गई है यहां पर अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज मेरे चैनल को subscribe कीचे और वीडियो को like, share and comment सरूर कीचे थैंक यू